लद्दाख में भारत चीन सेना के बीच हुए हिंसक झड़प के बाद जल, थल और वायुसेना पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर है। भारत की तीनों सेनाओं को अलर्ट पर रहने का फैसला रक्षा मंत्री Rajnath Singh, chief of army defence general Bipin Rawat और तीनों सेनाओं के प्रमुखों की हुई बैठक में लिया गया। तो वहीं इस दौरान 3500 किलोमीटर की चीन सीमा पर भारतीय सेना की कड़ी नजर है। इसके अलावा चीन को कड़ा संदेश देने के लिए हिंद महासागर क्षेत्र में नौसेना ने भी अपनी तैनाती बढ़ा दी है। साथ ही में सेना ने पहले ही अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, LAC समेत अपने सभी प्रमुख फ्रंटलाइन ठिकानों पर अतिरिक्त जवानों को रवाना कर दिया है। गौरतलब है कि सोमवार रात को गलवान घाटी में भारत और चीनी सैनिकों के बीच में खूनी झड़प हुई, जिसमें भारतीय सेना के 20 जवान शहीद हो गए थे। ऐसे में भारतीय सैनिकों की शहादत के बाद देश भर में आक्रोश का माहौल है।